नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे GIRIRAJ पत्रिका जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस सप्ताह की GIRIRAJ पत्रिका से बनते हैं उन सभी क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। ये अप्रैल महीने का हमारा चौथा पार्ट है GIRIRAJ पत्रिका का। अगर बात करें इस वीडियो की पीडीएफ की, तो इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आपको प्रीवियस वीडियोज़ की पीडीएफ भी मिल जाएगी, तो टेलीग्राम से आप पीडीएफ ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम, Instagram और फेसबुक का लिंक मिल जाएगा। अब इन सभी को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, which e learning programme has been launched by government of India to ensure education of class ninth to twelfth students. तो गवर्नमेंट के द्वारा नौवीं से ग्यारहवीं कक्षाओं के छात्रों के लिए उनकी शिक्षा को सुनिश्चित करने के लिए कौन सा ई लर्निंग प्रोग्राम शुरू किया गया है? देखिए, तो सरकार के द्वारा जो शुरू किया गया है प्रोग्राम उसका नाम नाम है learning from home. Option B जो है वो सही आंसर है, लर्निंग फ्रॉम होम। इसका अगर पूरे नाम की हम बात करें तो लर्निंग फ्रॉम होम हर घर पाठशाला, ये प्रोग्राम जो है वो चलाया गया है। अब यहाँ से आप क्या याद रखेंगे, कौन सा प्रोग्राम चलाया गया है और कौन सी क्लास के लिए चलाया गया है। तो नौवीं से बारहवीं क्लास के लिए ये चलाया गया है। अब यहाँ से एक और इम्पोर्टेंट जानकारी आप याद रखेंगे, जानकारी है, देखो दूरदर्शन के माध्यम से भी दसवीं और बारहवीं कक्षाओं के जितने भी विद्यार्थी हैं उनके लिए ई लर्निंग की सुविधा जो है वो शुरू की गई है। इसमें क्या होगा, इसमें विद्यार्थियों को जो है वो दूरदर्शन ज्ञान पाठशाला कार्यक्रम के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षा जो है वो उपलब्ध करवाई जाएगी। तो ये दसवीं और बारहवीं क्लास के जितने भी स्कूल शिक्षा बोर्ड के बच्चे हैं, हिमाचल स्कूल शिक्षा बोर्ड के बच्चे, उन सभी के लिए चलाया गया है। सत्रह अप्रैल से ये प्रोग्राम शुरू हो गया है और दस बजे से लेकर एक बजे तक इसका टाइम रखा गया है। तो इसमें अलग अलग सब्जेक्ट जो हैं वो पढ़ाए जाएंगे। तो ये भी आप याद रखिए कि दूरदर्शन के माध्यम से दसवीं और बारहवीं कक्षाओं के बच्चों के लिए भी ई लर्निंग प्रोग्राम अलग से चलाया गया है। दूरदर्शन ज्ञानशाला पाठ कार्यक्रम इसके नाम रखा गया है। तो ये बेसिक सी इन्फॉर्मेशन हमने इन दो प्रोग्राम्स के बारे में जानी। वैसे अगर exam में पूछ लिया जाए तो बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए, अगर ना भी पूछा जाए तो mains exam point of view से आप इसको ऐड कर सकते हैं। तो ये दो पॉइंट हमने यहाँ से देखे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world heritage day every year celebrated on. World heritage day के ऊपर GIRIRAJ पत्रिका में एक आर्टिकल भी दिया था। अभी कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है अठारह अप्रैल को। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, अठारह अप्रैल को ये मनाया जाता है। अब वर्ल्ड हेरिटेज डे जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट डे है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है। अब इस डे के बारे में इसका बैकग्राउंड देखेंगे और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ से हम देखेंगे। देखिए गिरिराज पत्रिका में ये सब इन्फॉर्मेशन तो नहीं दी गई थी, इतनी सटीक इन्फॉर्मेशन, इतने अच्छे से इन्फॉर्मेशन, परंतु जो भी हमारे पास इंटरनेट से हमें अवेलेबल हुआ है वो हम यहाँ पर देखेंगे। देखो 1982 में जो था वो International Council of Monuments and Sites, ICOMOS जिसको कहते हैं, इसने जो था 18 अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाने का जो दिन के लिए बात की थी, अनाउंसमेंट की थी और अप्रूवल इसे जनरल असेंबली ऑफ यूनेस्को के द्वारा दिया गया 1983 में। तो 1983 से ये मनाया जा रहा है। 1982 में इसकी अनाउंसमेंट की गई, 1983 से ये मनाया जा रहा है। इसका एम क्या है? इसका एम, जो मेन एम अगर इसका हम देखेंगे, देखिए मेन एम तो इसका गिरिराज पत्रिका में भी बताया गया था। तो इसका मुख्य उद्देश्य है जितनी भी हमारी कल्चरल साइट्स हैं, तो उन सभी जितनी भी हमारी साइट्स हैं या कोई भी हमारी चीज़ें हैं, उन सभी को सुरक्षित और संभाल कर रखने के उद्देश्य से ये प्रोग्राम जो है वो चलाया गया है। सबसे इम्पोर्टेंट जो हमसे पूछा जाता है exam में, वो पूछी जाती है थीम। तो थीम क्या थी 2020 की? तो 2020 की जो थीम थी वो थी shared culture, shared heritage and shared responsibility. ये 2020 की थीम थी। अगर 2019 की थीम देखेंगे तो गिरिराज में बताया गया है कि विश्व विरासत दिवस 2019 की थीम थी ग्रामीण परिदृश्य। तो 2019 की थीम भी हमने जानी, 2020 की थीम भी हमने जानी। अब बात करेंगे total number of heritage sites India में कितनी है यूनेस्को में, तो 38 साइट्स टोटल है। ये याद रखिए 38 है। गिरिराज पत्रिका में आंकड़ा कुछ और दिया गया था, परंतु 2020 का एग्जैक्ट आंकड़ा ये है ये है। अगर बात करेंगे कि इंडिया का कौन सा नंबर है हेरिटेज साइट में, इंडिया का जो है वो सिक्स्थ नंबर है हेरिटेज साइट में, और सबसे अधिक हेरिटेज साइट इटली में बताई गई हैं। तो सबसे अधिक हेरिटेज साइट इटली में है, ये भी आप याद रखिए। अब देखो हिमाचल में कुछ इंपॉर्टेंट यूनेस्को की साइट्स हैं, उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन सी हैं। पहली तो है ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क। तो ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क को जो था वो 23 जून 2014 को जो था यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। और दूसरी है हमारी कालका शिमला रेलवे लाइन। तो कालका शिमला रेलवे लाइन को जो था वो जुलाई तीन जुलाई तीन दो हज़ार आठ में जो था यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। और एक है चंबा रुमाल। तो चंबा रुमाल को जो था वो यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में कब शामिल किया गया था? तो इसको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2008 में जो था वो यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। तो ये हमने तीन चीज़ें पढ़ी यूनेस्को के बारे में और वर्ल्ड हेरिटेज डे के बारे में अच्छे से जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hunger helpline has been started in district Kangra, its aim is to. देखिए हंगर हेल्पलाइन जिला कांगड़ा में शुरू किया गया है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य जो है ऑप्शन बी सही आंसर है, प्रोवाइड असिस्टेंस टू नीडी। तो जितने भी ज़रूरतमंद हैं, चाहे वो आ, काम करने वाले मजदूर हैं या फिर कोई और है, उन सभी को जो है हंगर हेल्पलाइन के तहत जो है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में मदद दी जाएगी, खाने से संबंधित हो या फिर कोई हेल्थ से संबंधित हो।
ये सहायता उनको दी जाएगी। तो देखिए अभी तक जो है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के देहरा और ज्वालामुखी ज्वालामुखी उपमंडल में जो है वो काफ़ी लोगों को हेल्प दी जा चुकी है। जो लोग या तो प्रवासी हैं, हिमाचल में काम करते हैं, झुग्गी झोंपड़ी वाले लोग हैं, या कोई घुमंतु परिवार है, या फिर कोई स्थानीय गरीब परिवार है, उन सभी को इस योजना के तहत राशन जो है वो पहुंचाया जा चुका है अभी तक। तो ये कांगड़ा के द्वारा, कांगड़ा जिला के द्वारा जो है एक अच्छी पहल की गई है, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री नूतन पॉली हाउस योजना अमाउंटिंग टू, मुख्यमंत्री नूतन पॉली हाउसिंग योजना के तहत कितनी राशि दी गई है? तो देखिए इस योजना के तहत ऑप्शन ए 78.59 लाख रुपया जो है वो अनाउंस किया गया है। तो ये अमाउंट इस योजना के तहत दिया गया है। अब ये मुख्यमंत्री नूतन पॉली हाउस योजना है क्या? तो देखो हिमाचल प्रदेश में जो है वो जल्दी से जल्दी विकास करने के लिए, मतलब तीव्रता से विकास करने के लिए और नकदी फसलों का उत्पादन करने के लिए जो है ये नूतन पॉली हाउस योजना जो है वो चलाई गई है। अब इस परियोजना की लागत है 78.59 लाख। इस योजना की लागत है, ये लागत आप याद रखिएगा क्योंकि लागत कई बार पेपर में पूछ ली जाती है। और मुख्यमंत्री नूतन पॉलीहाउस योजना है क्या, ये भी आपको पता होना चाहिए। एक और इम्पॉर्टेंट स्कीम जो यहाँ पर मेंशन करूँगा मैं, देखिए पहली बात मैं आपको बता दूँ कि गिरिराज पत्रिका में अगर आप देखेंगे तो नूतन पॉलीहाउस योजना के बारे में इतना मेंशन नहीं किया गया था, सिर्फ पॉलीहाउस के बारे में कुछ थोड़ा सा बताया गया था। तो पॉलीहाउस से ही लिंक करके इस योजना के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं। अब एक और स्कीम जो हम डिस्कस करेंगे, मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना। मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना क्यों चलाई गई है? ये योजना जो है, देखिए बंदर जो होते हैं, जंगली जानवर जो होते हैं, वो काफ़ी नुकसान फसलों को पहुंचाते हैं। किसानों को फसल की सुरक्षा प्रदान कराने के लिए जो है ये योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत सरकार जो है वो 80% सब्सिडी देती है। याद रखिएगा कि मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना के तहत 80% सब्सिडी जो है वो किसान के द्वारा, सरकार के द्वारा किसानों को दी जाती है। ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन exam में अक्सर पूछे गए हैं और आगे पूछे जाने की भी संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, total area of flower cultivation in Himachal Pradesh up to December 2019 is, December 2019 तक हिमाचल प्रदेश में फूलों की खेती का कुल क्षेत्रफल है। तो अगर आप बात करेंगे फ्लावर कल्टीवेशन की तो 493 हेक्टेयर, 493 हेक्टेयर जो है ये total flower cultivation Himachal Pradesh में है। और ये कब तक है? तो ये 2019 तक है। अब देखो डायरेक्टली अगर हम बात करेंगे तो डायरेक्टली तो गिरिराज पत्रिका में नहीं बताया गया था फ्लावर कल्टीवेशन के बारे में कि कितना एरिया इसके तहत आता है, परंतु जो बात गिरिराज पत्रिका में डिस्कस की गई थी वो क्या थी वो भी आपको पता होना चाहिए, वो भी आपके लिए वैसे नॉलेज, जनरल नॉलेज के लिए आपकी इंपॉर्टेंट है। देखो गिरिराज पत्रिका में बताया गया था कि जितने भी सारी सरकारी कार्यक्रम होते हैं उन सभी में जो है वो जितने भी लोग फूल भेंट करते थे उन फूलों के ऊपर जो है उन फूल भेंट करने के ऊपर रोक लगा दी गई है। इस प्रथा को बंद कर दिया गया है। पहले ऐसा होता था कि सारी सरकारी कोई भी कार्यक्रम होगा तो उसमें फूल दिए जाएंगे, टोपी दी जाएगी, गुलदस्ते दिए जाएंगे, शॉल दिए जाएंगे, तो उन सभी पर रोक लगा दी गई है।
बंद कर दिया गया है उनको। अब देखो इस प्रोग्राम को मैं थोड़ा सा क्रिटिकली भी एनालाइज करूँगा। न्यूज़पेपर के ऊपर ऐसा कुछ भी नहीं दिया गया था, परंतु मेरिट और डीमेरिट हम देखेंगे कि क्या मेरिट है क्या डीमेरिट है। देखिए सबसे पहली बात, अगर फूल टॉपी सोल इन सब चीज़ों पर आप जो है बैन लगा देते हैं, सबसे बड़ा मेरिट क्या है? मेरिट ये है कि सरकार का पैसा बचेगा, कोई भी इंस्टीट्यूशन है उसका पैसा बचेगा, ठीक। अगर दूसरी बात डीमेरिट की करेंगे तो डीमेरिट क्या है भाई? सबसे बड़ा डीमेरिट तो ये है कि जितने भी लोग फूल बेचते थे उन लोगों को नुकसान होगा, जितने भी लोग टोपी बेचते थे, शॉल बेचते थे, उन लोगों को नुकसान होगा। तो वो लोग जो हैं वो काफ़ी छोटे लोग होते हैं, काफ़ी कम व्यापार उनका होता है, तो उन लोगों को काफ़ी नुकसान भी यहाँ से हो सकता है। तो ये हमने क्रिटिकली भी इसको एनालाइज किया है ना। तो इस तरह के पॉइंट आपको ऐसे पता होने चाहिए, जस्ट विजन के लिए आपको ये पता होना चाहिए, वैसे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो एक और क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया गया है, उस क्वेश्चन को भी हम डिस्कस करते हैं। वो क्वेश्चन क्या है? वो है कि Himachal Pradesh solidarity response fund एक चलाया गया था कोविड नाइन्टीन के लिए, तो इस फंड का नाम बदल दिया गया है, इसका नाम रखा गया है H P S D M COVID nineteen state disaster response fund. इतना इम्पोर्टेंट मुझे नहीं लगा, इसलिए मैंने यहाँ पर ऐड भी नहीं किया है, क्योंकि कुछ इतना खास इंपॉर्टेंट ये है नहीं, परंतु फिर भी आप याद रखिए इसको exam पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to promote flower cultivation tissue culture laboratories have been establish under model flower cultivation centre at. देखिए फ्लावर कल्टीवेशन को, फूलों की खेती को बढ़ावा देने के लिए जो है वो टिश्यू कल्चर लेबोरेटरीज जो है वो स्थापित की गई हैं। तो ये कहाँ कहाँ पर स्थापित की गई हैं? मॉडल फ्लावर कल्टीवेशन सेंटर के तहत। देखिए ये स्थापित की गई हैं ऑप्शन सी, महोबाग और पालमपुर, इन दोनों जगहों पर ये स्थापित की गई हैं। अब इसके बारे में भी जो था वो पत्रिका में कुछ खास नहीं दिया गया था, ये हम एडिशनल क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। इसके बाद एडिशनल क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं गिरिराज पत्रिका में। देखिए इतना ही दिया गया था, मतलब ज़्यादा करंट अफेयर के क्वेश्चन आपके लिए वहाँ से नहीं बने इस बार, तो कुछ एडिशनल क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब देखिए कि महोबाग कहाँ पर है? ये महोबाग जो है वो डिस्ट्रिक्ट सोलन के चैल में पड़ता है, और पालमपुर का आपको पता है, पालमपुर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, ये भी आप याद रखिए यहाँ से। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, next question, under the bee keeping programme how much of honey has been produced during the year up to thirty first December two thousand nineteen in the state. तो कितना हनी, कितना शहद जो है हिमाचल प्रदेश में प्रोड्यूस किया जा चुका है दिसंबर 2019 तक? Option B 467.78 metric ton honey जो है वो प्रोड्यूस किया जा चुका है। इतना शहद हिमाचल ने अभी तक प्रोड्यूस किया है 2019 तक। ये भी आप याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी ये भी यहाँ से आपके लिए है। देखो ये एडिशनल क्वेश्चन होते हैं, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। आपके लिए आज का क्वेश्चन है, which building of Shimla was the residence of the commander in chief of the army in early twentieth century. बीसवीं शताब्दी के आरंभ में शिमला की कौन सी इमारत सेना के कमांडर इन चीफ का निवास थी? तो ये आपके लिए आज का क्वेश्चन है। तो अब जिन लोगों ने GIRIRAJ की डिस्कशन कंप्लीट करनी थी तो GIRIRAJ की डिस्कशन कंप्लीट हो गई है, वो लोग अभी स्विच कर सकते हैं। अभी हम क्या डिस्कस करेंगे, देखिए अभी हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट जो कि न्यूज़ में था वो डिस्कस करेंगे ऑयल के प्राइसेस के रिगार्डिंग। ऑयल के प्राइसेस के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर करूंगा आपके साथ। तो देखो ऑयल के प्राइसेस के बारे में आपने सुना होगा कि ऑयल के प्राइसेस जो हैं वो नेगेटिव में चले गए, नेगेटिव में ऑयल के प्राइसेस चले गए। देखो नेगेटिव में जाने का मतलब क्या है पहले हम ये भी समझेंगे, परंतु ये प्राइजेस किसके नेगेटिव में गए थे? तो एक डब्ल्यू टी आई करके ऑयल बेंचमार्क है, इसके गए थे। अभी हम बात करेंगे कि नेगेटिव में जो प्राइजेस गए थे वो मतलब क्या है उसका। देखिए नेगेटिव में जब प्राइजेस गए तो उसका मतलब ये है, मान लीजिए आप तेल खरीदने जा रहे हैं तो आपको पैसे नहीं देने पड़ेंगे, जो तेल बेच रहा है उसको पैसे देने पड़ेंगे आपको। ये नेगेटिव में प्राइसेस जाने का मतलब है। तो इस तरह की सिचुएशन आ गई थी। अब इस तरह की सिचुएशन आई क्यों और इसके क्या इम्पैक्ट है? देखिए इस तरह की सिचुएशन आने में दो काफ़ी रीज़न बताए जाते हैं। पहला रीज़न क्या है? पहला रीज़न है कि सऊदी अरबिया और रशिया के बीच में कुछ गड़बड़ चल रही थी। सऊदी अरबिया ने रशिया से कहा कि भाई आप ऐसा करो, आप प्रोडक्शन के लिए आप प्रोडक्शन को थोड़ा सा कम कर देते हैं। रशिया उसके ऊपर माना नहीं और उसको लेकर उनके बीच में लड़ाई हो गई और सऊदी अरबिया ने अपना अलग से तो, तेल प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया और तेल इतना ज़्यादा हो गया कि लॉकडाउन के समय कंट्री में, किसी भी कंट्री में ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं थी और तेल के प्राइजेस जो थे वो एकदम से गिरने लग पड़े। एक तो लॉकडाउन हो गया, एक सऊदी अरबिया और रशिया के बीच में जो टसल थी उसका कारण हो गया, और फिर तीसरा रीज़न ये है कि डिमांड भी तो काफ़ी कम थी ना, डिमांड तो है ही नहीं तेल की। जब लोग काम पर नहीं जाएंगे, लोग घर में रहकर काम करेंगे, तब क्यों वो गाड़ियों का यूज़ करेंगे, तो इसलिए डिमांड भी कम थी। तो ये हमने रीज़न जाने। अब इम्पैक्ट क्या है, आपने कई जगह पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा कि इसका विरोध किया जाता है कि इंडिया जो है ऑयल के प्राइसेस क्यों कम नहीं कर रहा, आखिर ऐसी क्या बात है जो इंडिया ऑयल के प्राइसेस को कम नहीं कर रहा है। देखिए पहली बात इसमें यह है कि अगर ऑयल के प्राइसेस को एकदम से कम कर दिया गया, मान लीजिए 70 या 75 से लेकर अराउंड ऑयल के प्राइसेस हैं, अप्रॉक्सीमेटली मैं आपको बता रहा हूँ, अगर इसको 60 या 50 तक लेकर आ जाती है सरकार तो क्या होगा, जो लोग गाड़ियों में नहीं जाते थे वो भी गाड़ियों में जाने लगेंगे, मतलब एकदम से ऑयल की कंजम्पशन जो है वो बढ़ जाएगी। इससे हमारे जो एनवायरनमेंट है उसको भी इम्पैक्ट पड़ेगा, एनवायरनमेंट को भी यहाँ से इम्पैक्ट पड़ सकता है। दूसरा पॉइंट ये है अभी जो है वो कोविड नाइन्टीन चला हुआ है, लॉकडाउन सब जगह है, तो काफ़ी स्लो डाउन देखने को मिल रहा है। अभी सरकार के पास एक अपॉर्चुनिटी है कि ऑयल के प्राइस को कांस्टेंट रखे या थोड़ा बहुत बढ़ा दे, जिससे सरकार क्या कर सकती है, जिससे सरकार जो है वो अपने खजाने को भर सकती है और फिर से सिचुएशन को कंट्रोल में ला सकती है। इस तरह से सरकार जो है ये इम्पैक्ट पड़ते हैं एनवायरनमेंट के ऊपर, इसके इम्पैक्ट पड़ेंगे और इम्पैक्ट एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ऐसा पड़ेगा कि सरकार अपने खजाने को जो है वो फिर से भर सकती है। इस तरह से ये इंडिया की हेल्प करेगा। और मैंने हमने जाना कि क्या रीज़न है कि आखिर तेल के प्राइसेस कम एकदम से गिर गए, तो ये हमने जाना और इम्पैक्ट पॉजिटिव नेगेटिव इम्पैक्ट हमने पढ़े। अब बात जब exam की आती है तो exam पॉइंट ऑफ व्यू से भी कुछ हमें देख लेना चाहिए। हम देखेंगे ओपेक के बारे में। ओपेक की फुल फॉर्म क्या है? ओपेक की जो फुल फॉर्म है वो है organisation of of the petroleum exporting countries. तो ये ओपेक की फुल फॉर्म है। ओपेक की स्थापना कब हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए इसका हेडक्वार्टर जो है वो ऑस्ट्रेलिया के वियना में स्थित है। तो ऑस्ट्रेलिया के वियना में इसका हेडक्वार्टर जो है वो स्थित है। अब इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना जो थी वो हुई थी 1960 में इसकी स्थापना हुई थी। बगदाद इराक में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर ऑस्ट्रेलिया वियना में है। तो ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से जाना। ऑयल के प्राइजेस में मैंने आपको round figure rounding rounding figure में बता दिया कि इसके नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या है और क्यों ऑयल के प्राइसेस एकदम से गिर गए। तो ये हमने डिस्कस किया। So that's all for today. Thank you for watching the video.